Welcome back. आज की इस वीडियो में यहाँ पर हम बात करने वाले हैं Amazon के नए 4K streaming device के बारे में, जिसे Amazon ने कल ही इंडियन मार्केट में लॉन्च किया है और इस डिवाइस का नाम है Amazon Fire TV Stick 4K Max। जी हाँ, काफ़ी लंबे समय के बाद Fire TV Stick का 4K version launch किया गया है। लास्ट वाला जो वेरिएंट था वो 2018 में लॉन्च किया गया था और अब यहाँ पर 2021 में नया 4K Fire TV Stick launch किया गया है Amazon की तरफ से। तो आज की इस वीडियो में यहाँ पर हम इसी डिवाइस के बारे में डिटेल में जानेंगे, जानेंगे क्या कुछ नया देखने मिल रहा है, इसी के साथ प्रीवियस वाले वेरिएंट के मुकाबले कौन सा अच्छा है और इसी के साथ अदर अल्टरनेट ऑप्शंस कौन से हैं अगर आप अपने पुराने 4K TV को नए एंड्रॉयड या फिर नए स्मार्ट टीवी में कन्वर्ट करना चाहते हैं। तो इन शॉर्ट ये वीडियो streaming device के बारे में होने वाली है, सभी चीज़ें हम यहाँ पर डिटेल में जानेंगे। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। बाकी वीडियो अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना एंड चैनल पर नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लेना। इसी के साथ मोस्ट इंपॉर्टेंट बात ये कि अगर आप भी इस समय कोई नई स्मार्ट टीवी ले रहे हैं या फिर कोई अदर इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट बाय करने की प्लानिंग कर रहे हैं और आपको अपने क्वेश्चन का आंसर यूट्यूब पर नहीं मिल रहा है तो आप मुझे Instagram पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। आपके लिए मैं Instagram पर हमेशा अवेलेबल हूँ। जो भी आपके क्वेश्चन है आप मुझे डीएम कीजिए, मैं डेफिनेटली आप सभी की हेल्प जरूर करूंगा। अब यहां पर हम वीडियो को शुरू करते हैं। तो चलिए सबसे पहले यहां पर हम ये जान लेते हैं कि आखिरकार streaming device किस चिड़िया का नाम है, ये Fire TV Stick क्या होता है, एंड्रॉइड tv box क्या होता है और ये डिवाइसेस किस काम में आते हैं। तो यहां पर एक सिंपल सा एग्जांपल दूंगा। मान लीजिए आपके पास ऑलरेडी एक टीवी है जो कि अभी भी काफी अच्छी चल रही है, टीवी में आपको पिक्चर क्वालिटी अच्छी देखने मिलती है, ऑडियो क्वालिटी अच्छी देखने मिलती है, लेकिन आप चाहते हो कि आपको उस टीवी में सारे स्मार्ट फीचर्स भी देखने मिले, लाइक आप अपनी टीवी में Amazon या फिर Netflix देखना चाहते हो, YouTube देखना चाहते हो, वॉइस कमांड यूज़ करना चाहते हो, आप अपनी टीवी में इंटरनेट के थ्रू कंटेंट एंजॉय करना चाहते हो, थोड़े बहुत गेम्स वगैरह खेलना चाहते हो। अगर आपकी ये सारे रिक्वायरमेंट है और साथ ही साथ अगर आप कोई नई टीवी में इन्वेस्ट नहीं करना चाहते, then उस केस में आपके पास जो एक सस्ता ऑप्शन है वो है streaming devices. जी हाँ, ये डिवाइसेस कुछ इस प्रकार के देखने मिलते हैं, काफ़ी छोटे से होते हैं और ये डिवाइसेस आप अपने टीवी के HDMI port में कनेक्ट कर दीजिए, बस आपकी जो टीवी है वो पूरी तरीके से लेटेस्ट स्मार्ट टीवी में कन्वर्ट हो जाएगी, भले ही आपकी पुरानी टीवी नॉर्मल टीवी क्यों ना हो। इसी के साथ ये डिवाइसेस वो लोग भी यूज़ कर सकते हैं जिनके पास ऑलरेडी एक स्मार्ट टीवी है, लेकिन जो ऑपरेटिंग सिस्टम है, जो हार्डवेयर है वो काफ़ी ज़्यादा पुराना हो चुका है, टीवी जो है वो लैग कर रही है, तो उस केस में भी आप इन डिवाइसेस को यूज़ कर सकते हैं। बस आपके टीवी में HDMI port होना चाहिए, ये सभी डिवाइसेस आपके टीवी में बहुत ही एफिशिएंटली वर्क करेंगे। तो streaming devices इस चिड़िया का नाम है, काफ़ी ज़्यादा यूजफुल होते हैं, काफ़ी सस्ते भी होते हैं, चार पाँच हज़ार रुपये के प्राइस पॉइंट में ये आपको मिल जाते हैं। और प्राइसिंग इतनी कम है, इसका ये मतलब नहीं है कि ये जुगाड़ू टाइप के प्रोडक्ट होने वाले हैं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। अगर आप अच्छी कंपनी का streaming device बाय करते हैं तो आपको सभी चीज़ें प्रॉपरली ऑफिशियल देखने मिलती है और कोई जुगाड़ टाइप का प्रोडक्ट बिल्कुल नहीं है। सभी चीज़ें यहाँ पर आपको ऑफिशियल देखने मिलेंगी, कोई भी लैग वगैरह आपको जल्दी नहीं देखने मिलेगा। तो I hope अब यहाँ पर ये streaming device टर्म का मतलब आपको क्लियर हो चुका होगा। तो ऐसा ही एक बहुत पॉपुलर streaming device आपको Amazon की तरफ से देखने मिल जाता है, जिसका नाम है Fire TV Stick और ये काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है और काफ़ी सस्ते भी होते हैं और यहाँ पर आपको सारे स्मार्ट फीचर्स भी मिल जाते हैं। तो यहाँ पर Fire TV Stick के लेटेस्ट वेरिएंट ऑलरेडी जो है वो इंडियन मार्केट में लॉन्च कर दिए गए थे कुछ महीनों पहले। तो बेसिकली यहाँ पर Fire TV Stick third generation के दो वेरिएंट्स लॉन्च किए गए हैं पहले ही, जो कि एक है लाइट वेरिएंट और दूसरा है फुल वर्जन। जो लाइट वेरिएंट है उसकी प्राइसिंग तीन हज़ार रुपये के आसपास है और जो फुल वर्जन है वो आपको लगभग चार हज़ार रुपये के प्राइस पॉइंट में मिल जाता है। Fire TV stick light जो है उसकी डिटेल अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू आपको चैनल पर मिल जाएगी। ऊपर आई बटन में मैं आपको लिंक दे दूंगा। अब लाइट वेरिएंट और फुल वेरिएंट में डिफरेंस है वो है बटन्स का। तो जो लाइट वाला वेरिएंट है उसके अंदर आपको वॉल्यूम बटन नहीं मिलता है, तो अगर आप वो बाय करते हो फीचर्स वगैरह तो सब कुछ सेम होने वाला है, कुछ बस कुछ बटन्स का ही आपको जो है फ़र्क देखने मिलता है। तो जो लाइट वाला वेरिएंट है उसमें आपको पावर बटन और वॉल्यूम बटन नहीं देखने मिलता है। तो उस केस में अगर आप बाय करोगे तो आपको साथ साथ टीवी का रिमोट भी रखना होगा। आप टीवी के रिमोट से टीवी ऑन करेंगे और वॉल्यूम वगैरह जो है वो आप टीवी के रिमोट से ही कंट्रोल करेंगे। बाकी सारे जो फीचर्स वगैरह हैं वो आप जो Fire TV Stick का रिमोट आता है उससे कंट्रोल करेंगे। और जो अपर वेरिएंट है उसका, उसके अंदर आपको वॉल्यूम बटन और पावर बटन दोनों ही दिया गया है, तो उस केस में आपको टीवी का रिमोट साथ में रखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो ये दोनों ही वेरिएंट्स ऑलरेडी मार्केट में अवेलेबल हैं। 2021 के नए Fire TV Sticks हैं ये, और यहाँ पर इनमें आपको फुल एच डी रेजोल्यूशन तक का सपोर्ट मिल जाता है। तो अगर आपके पास ऑलरेडी एच डी टीवी है या फिर फुल एच डी टीवी है तो उस केस में आप इन डिवाइसेस को बाय कर सकते हैं। वेल, अब यहाँ पर एक नया Fire TV Stick लॉन्च किया गया है जो कि है 4K Max। जी हाँ, ये जो Fire TV Stick है थोड़ा सा अपग्रेडेड है, यहाँ पर आपको फीचर्स थोड़े से एक्स्ट्रा मिलते हैं और साथ ही साथ यहाँ पर आपको 4K आउटपुट का भी सपोर्ट मिल जाता है। और ये डिवाइस काफ़ी लंबे समय तक के, के बाद लॉन्च किया गया है, because प्रीवियस 4K वाला जो वेरिएंट है वो 2018 में लॉन्च किया गया था। मैं जान लेते हैं कि यहाँ पर हमें इस 4K Max में क्या-क्या मैक्स देखने मिलता है, यानी क्या-क्या नया देखने मिलता है, अपग्रेड देखने मिलता है। तो सबसे पहला अपग्रेड यहाँ पर आपको मिलने वाला है परफॉर्मेंस को लेकर। तो यहाँ पर Amazon का कहना है कि यहाँ पर ये जो नया डिवाइस है ये 40% ज़्यादा फास्टर है as compare to previous 4K version. इसका मतलब ये कि यहाँ पर जो ऐप्स वगैरह है वो काफ़ी ज़्यादा फटाफट लोड होंगे और इसी के साथ जो नेविगेशन है वो आपका काफ़ी ज़्यादा स्मूथ होने वाला है। आपकी जानकारी के लिए बता दूं, ये Fire TV ऑपरेटिंग सिस्टम जो है वो ऑलरेडी ही काफ़ी ज़्यादा स्मूथ होता है, काफ़ी कम लैग्स देखने मिलता है, ऐप्स काफ़ी ज़्यादा फटाफट लोड होते हैं। तो अब यहाँ पर आपको और भी स्मूथनेस देखने मिलने वाली है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। इसी के साथ Fire TV Stick जो है ये सभी एच डी आर फॉर्मेट्स को सपोर्ट करता है, like H D R ten plus, H D R ten and Dolby Vision का भी सपोर्ट मिल जाता है। तो ये काफ़ी अच्छी बात है। इसी के साथ यहाँ पर जो पिक्चर प्रोसेसिंग है वो भी यहाँ पर थोड़ी सी इंप्रूव करी गई है, तो आपको जो पिक्चर क्वालिटी है वो भी यहाँ पर आपको थोड़ी सी बेहतर देखने मिलने वाली है। इसी के साथ ये जो Fire TV Stick है ये डॉल्बी एटमॉस ऑडियो फॉर्मेट को भी सपोर्ट करता है। तो अगर आपके पास डॉल्बी एटमॉस फॉर्मेट सपोर्ट करने वाला साउंड बार है या फिर टीवी के ही जो स्पीकर्स हैं वो डॉल्बी एटमॉस सपोर्ट करते हैं, तो आप डॉल्बी एटमॉस का जो है मज़ा ले सकते हैं। बाकी बात करें जो ऑपरेटिंग सिस्टम की, तो फायर टीवी ओएस का लेटेस्ट वर्जन आपको मिल जाता है। फायर टीवी के अंदर आपको सभी पॉपुलर ऐप्स का सपोर्ट मिल जाता है, जितने भी पॉपुलर ओटीटी प्लेटफॉर्म्स हैं उन सबका सपोर्ट मिल जाता है। और अब तो यहाँ पर सुनने में आ रहा है कि कुछ ही टाइम में आपको जूम का भी सपोर्ट मिल जाएगा, तो जूम वीडियो कॉल्स वगैरह जो होते हैं वो अब यहाँ पर आप फायर टीवी में भी कर सकते हैं। हालांकि ये अपडेट अभी तक आया नहीं है, लेकिन जल्द ही आपको ऐप का सपोर्ट भी मिल जाएगा। बाकी Fire tv stick में आपको अलेक्सा दीदी का सपोर्ट मिलता है जो कि आपके सारे काम कर देंगी, और इसी के साथ गेम्स वगैरह भी आप यहाँ पर इंस्टॉल कर सकते हैं। इसी के साथ ये अमेजॉन की तरफ से इनका पहला streaming device होने वाला है जिसमें आपको वाईफाई 6 का सपोर्ट दिया गया है। वाईफाई 6 बेसिकली वाईफाई का अपग्रेडेड वर्जन है जहां पर आपको और भी अच्छा कनेक्शन स्पीड देखने मिलता है और भी अच्छा लैग फ्री आप यहाँ पर 4K streaming कर सकते हो। तो अगर आपके पास ऑलरेडी वाईफाई 6 सपोर्टेड राउटर है तो आपको कनेक्शन काफ़ी अच्छी मिलने वाली है, स्पीड काफ़ी अच्छी मिलने वाली है। लेकिन अगर आपके पास पुराने राउटर है तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप पुराने राउटर के साथ में भी इसे कनेक्ट कर सकते हो और उसमें भी काफ़ी अच्छी स्पीड आपको मिल जाएगी, नो डाउट। तो वाईफाई 6 का सपोर्ट मिलता है तो काफ़ी अच्छी बात है। इसके अलावा यहाँ पर इंटरनल्स की बात करी जाए तो यहाँ पर आपको एट जी बी की इंटरनल स्टोरेज मिलती है और टू जी बी की रैम यहाँ पर दी गई है। पिछले वाले वेरिएंट में वन पॉइंट फाइव जी बी की रैम दी गई थी और यहाँ पर बढ़ाकर टू जी बी का रैम कर दिया गया है, तो यहाँ पर थोड़ा सा आपको बेहतर एक्सपीरियंस मिलेगा। बाकी एट जी बी के बजाय यहाँ पर सिक्सटीन जी बी होता तो और भी अच्छा होता। हालांकि एंड्रॉयड के मुकाबले यहाँ पर जो एप्लीकेशंस होते हैं उनकी साइज़ काफ़ी कम होती है, तो यहाँ पर एट जी बी में भी आप काफ़ी ऐप्स को इंस्टॉल कर पाएंगे। ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है, बिकॉज जो पुराना वाला मैंने बताया, जो मैंने रिव्यू करा है, पुराना नहीं बेसिकली लेटेस्ट है बट लो वर्जन है, उसमें भी एट जी बी की स्टोरेज मिलती है और उसमें मैंने काफ़ी ज़्यादा एप्लीकेशंस को इंस्टॉल किया था तो भी मुझे काफ़ी स्मूथ परफॉर्मेंस देखने मिल रही थी। तो आप वो वीडियो भी चेकआउट कर सकते हैं। बाकी यहाँ पर आपको क्वाड कोर प्रोसेसर देखने मिलता है जो कि 1.8 गीगाहर्ट्ज़ के क्लॉक स्पीड के साथ आता है, काफ़ी अच्छी बात है। इसके अलावा यहाँ पर जीपीयू को भी इंप्रूव किया गया है, तो प्रोसेसर और जीपीयू पिछले वाले वेरिएंट के मुकाबले थोड़ा सा इंप्रूव किया गया है जो कि आपको बेहतर स्मूथनेस प्रोवाइड कराने वाला है। बाकी ब्लूटूथ 5.0 का भी सपोर्ट यहाँ पर आपको मिल जाता है और वाईफाई के बारे में मैंने आपको बता दिया, डुअल बैंड वाईफाई यहाँ पर आपको दिया गया है। बात करते हैं इस streaming device के प्राइसिंग की, तो ये streaming device आपको मिलने वाला है साढ़े छः हज़ार रुपये में। इसकी जो सेल है वो फिलहाल अभी से शुरू नहीं हुई है, आप यहाँ पर फिलहाल इसे अमेजॉन पर प्री ऑर्डर कर सकते हैं, लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ। इसकी जो सेल है वो सेवन्थ अक्टूबर से शुरू होने वाली है, तो फिलहाल आप इसे सिर्फ प्री ऑर्डर कर सकते हैं। तो यह है सारी जानकारी अमेजॉन के नए Fire TV Stick 4K Max को लेकर। बात करते हैं कि क्या आपको ये लेना चाहिए या फिर नहीं। देखिए, सबसे पहले अगर मैं पुराने वाले 4K stick की बात करूं तो यस, यहाँ पर आपको काफ़ी कुछ अपग्रेडेड देखने मिलता है और पुराने वाले स्टिक की प्राइसिंग सिर्फ छः हज़ार रुपये है। तो मेरे हिसाब से अगर आप Amazon Fire TV Stick लेना चाहते हो और आपके पास ऑलरेडी 4K TV है तो मेरे हिसाब से पाँच सौ रुपये एक्स्ट्रा पे करके नया वाला वर्जन बाय करना थोड़ा सा रीजनेबल है और डेफिनेटली आपको नया वाला ही बाय करना चाहिए। तो ये तो हो गई बात फायर टीवी स्टिक्स की। लेकिन अगर आप इतने पैसे स्पेंड नहीं करना चाहते तो आपके पास दूसरे ऑप्शंस भी हैं जो कि है एंड्रॉयड टीवी बॉक्स। जी हाँ, मार्केट में आपको कुछ एंड्रॉयड टीवी बॉक्स मिल जाते हैं और कुछ एंड्रॉयड टीवी स्टिक्स भी मिल जाती हैं। मैं बात कर रहा हूँ फिलहाल एंड्रॉयड टीवी बॉक्स की। तो यहाँ पर सबसे पहला डिवाइस जो कि आप कंसिडर कर सकते हो, जो कि मैं आपको रेकमेंड करूंगा, वो है motorola android tv box. ये बॉक्स आपको आई थिंक चार हज़ार रुपये के प्राइस पॉइंट में मिल जाता है। टू जी बी की रैम है, सिक्सटीन जी बी की इंटरनल स्टोरेज आपको मिलती है। इसी के साथ यहाँ पर आपको जो है जीपीयू एंड प्रोसेसर दोनों ही काफ़ी ज़्यादा अच्छा देखने मिलता है, जिस वजह से आप थोड़ी बहुत ऐप्स वगैरह भी इंस्टॉल करना चाहते हो या फिर आप मल्टीटास्किंग करना चाहते हो तो वो भी काफ़ी ज़्यादा आसानी से हो जाएगा। और अगर हम Fire tv stick से कंपेयर करें तो वो काफ़ी ज़्यादा सस्ता है, ये साढ़े छः का है और वो आपको सिर्फ चार हज़ार रुपये के आसपास के प्राइस पॉइंट पर मिल जाएगा। तो अगर आप अपने पुराने 4K TV को नए एंड्रॉइड 4K smart TV में कन्वर्ट करना चाहते हो तो मेरे हिसाब से आपका पहला प्रेफरेंस मोटोरोला एंड्रॉइड बॉक्स होना चाहिए। उसके बाद आप सेकंड नंबर पर मी बॉक्स 4K कंसिडर कर सकते हो, जो कि आपको लगभग साढ़े तीन हज़ार रुपये के प्राइस पॉइंट में देखने मिल जाता है और ये भी एंड्रॉइड ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ आता है, डुअल बैंड का सपोर्ट मिल जाता है और सारे एंड्रॉइड वाले फीचर्स मिल जाते हैं इंक्लूडिंग वॉइस असिस्टेंट, तो आप उसे भी कंसिडर कर सकते हो। और इन केस अगर आपको कंपलसरी Fire tv stick ही लेना है तो देन आप थर्ड नंबर पर Fire tv stick भी कंसिडर कर सकते हो। मेरे हिसाब से प्राइसिंग थोड़ी सी कम होती तो और भी अच्छा होता, बट अभी आफ्टर ऑल आपके ऊपर डिपेंड करता है। अगर आप कम में लेना चाहते हो तो आपको और अच्छे ऑप्शंस मिल जाएंगे, जो कि मैंने आपको बताया मोटोरोला एंड एम आई। उसके बाद आप जो है अमेजॉन के इस डिवाइस को भी कंसिडर कर सकते हो। तो ये कुछ पॉपुलर streaming devices हैं जिनको आप बाय कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आप सभी के लिए हेल्पफुल रहा होगा और अब आप यहाँ पर streaming device के बारे में सब कुछ पता चल चुका है। इनकी जो बाइंग लिंक्स है वो आपको मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ। इसी के साथ अगर आपको स्मार्ट टीवी लेने की प्लानिंग कर रहे हो और आपको कोई डाउट है तो आप मुझे Instagram पर कॉन्टैक्ट कर सकते हो। आईडी मैंने आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दी है। आज के लिए इतना ही, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए टाटा बाय बाय सायोनारा।